एक बार भगवान श्री कृष्ण ने अपनी पत्नी सत्य भामा के कहने पर उन्हें स्वर्ग से पारिजात व्रक्षला कर दिया था तब सत्य भामा को इस बात का अभिमान हो गया था कि वह सबसे अधिक सुन्दर है और भगवान श्री कृष्ण की अतिप्रिया भी है इसी कारण उन्होंने उन्हें पारिजात्वरक्षला कर दिया है इसी प्रगार सुदर्शन चक्र ने जब एक बार इंद्र के वज्र को निश्क्री कर दिया था तब से उसे भी ये अभिमान हो गया था कि भगवान के पास युद्ध में जब कोई उपाय नहीं बसता है एक दिन भगवान श्री करस्ण ने हनवान जी का इस्मरण किया था उनके इस्मरण करते ही हनवान जी ततकाल द्वारिका आ पहुंचे थे भगवान श्री राम और भगवान श्री करस्ण एक ही हैं ये तो हनवान जी जानते ही थे साथ ही यह भी जान गए थे कि भगवान श्री कृष्ण ने उन्हें किस कारे के लिए बुलाया है इसलिए में भगवान श्री कृष्ण के दर्बार में जाने की जगा द्वारिका के एक बहुत ही सुंदर बागीचे में चले गए थे और वहां के व्रक्षों में लगे फ़नों के साथ साथ व्रक्षों को भी तोड़ने लगे थे यह खबर जब भगवान श्री कृष्ण के पास पहुची कि एक वानर बगीचे को उजाड रहा है तो भगवान श्री कृष्ण ने गरूर से कहा कि तुम सेना लेकर जाओ और उस वानर को पकड़ कर मेरे सामने ले आओ तब बल के अभिमान में भरे गरूर ने यह कहा था कि प्रभू एक मामूली वानर को पकड़ने के लिए सेना की क्या जरूरत है मैं अकेला ही उसे पकड़ लाता हूँ ऐसा कहकर गरूर उड़ते हुए उस बागी चे में पहुँचे जहां हनवान जी व्रक्षों को उखाड रहे थे तो गरूर ने उन्हें बिना जाने ही उनको पकड़ने का प्रयास किया था तब हनवान जी ने गरूर को अपनी पूच में दबा कर जोर से कस दिया जिससे गरूर की सांस रुख गई थी गरूर को इस प्रकार कुछ समय तक पीडित करने के बाद हनवान जी ने अपनी पूच से ही गरूर को दूर समुंदर में फेक दिया था तब गरूर बड़ी मुश्किल से खुद को संभाल कर भगवान श्री कृष्ण के दरबार में वापस आकर यह बोले थे कि प्रभू वह कोई साधारण वानर नहीं है इसलिए मैं उसे पकड़ कर नहीं ला सका यह सुनकर भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि वह अवश्य ही श्री राम जी के भग हनुमान होंगे तुम उनके पास जाकर यह कहना कि श्री राम ने उन्हें बुलाया है वह अवश्य चले आएंगे और हो सके तो तुम उन्हें अपने साथ ही ले कर आना भगवान श्री कृष्ण की आग्या पाकर गरूर हनुमान जी को ढूंडते हुए वहां से बहुत दूर मलय परवत पर पहुँच गए थे और हनुमान जी से अपनी भूल की छमा मांगते हुए उनसे यह कहा था कि भगवान श्री राम ने आपको याद किया है हनुमान जी प्रभू की यह लीला भी समझ गए थे इसलिए उन्होंने गरूर से यह कहा था कि तुम चलो मैं तुम्हारे पीछे ही आता हूँ इधर द्वारिका में भगवान श्री कृस्ण ने राम का रूप धारन किया और सत्य भामा के साथ सिंगासन पर बैट गए थे और सुदर्सन चक्र को यह आदेश दिया कि तुम द्वार पर रहो बिना मेरी आग्या के कोई भी अंदर ना आने पाए तब हन्मान जी द्वार पर पहुँच गए थे तो सुदर्शन ने उन्हें रोकते हुए यह कहा था कि तुम बिना आग्या के अंदर नहीं जा सकते हो तब हन्मान जी ने सुदर्शन चक्र को पकड़ कर अपने दातों में दबा लिया था और अंदर चले गए थे हन्मान जी ने सिंगासन पर बैठे भगवान श्री राम को प्रणाम करके उनसे यह कहा था कि प्रभू मा कहा है आपके पास उनके इस्थान पर यह कौन दासी बैठी है सत्य भामा ने जब यह बात सुनी तो बड़ी ही लज्जित हो गई थी और उनका सारा घमन चूर हो गया था तबी ठके हुए गरूर देव भी हाफते हुए दरबार में आ गय थे गरूर ने वहाँ हन्मान जी को देखा तो अचकित रह गय थे कि मेरी गती से भी तेज गती से हन्मान जी वहाँ पहुँच गए इस प्रकार गरूर का बल और गती दोनों का अभिमान चूर हो गया था तबी श्री राम रूपी कृष्ण ने हन्मान जी से यह पूछा कि तुम अंदर कैसे आ गय थे तुम्हें गया द्वार पर किसी ने रोका नहीं था तो हन्मान जी ने कहा सुदर्शन चक्र ने मुझे रोका तो था परन्तु मैं आपके दर्शन में विलंब कैसे कर सकता था इसलिए मैंने उस सुदर्शन चक्र को अपने दांतों में दबा लिया था। यह कहकर हन्वान जी ने अपने मूँ से दबे हुए सुदर्शन चक्र को निकाल कर प्रभु के चरणों में डाल दिया था। इस प्रकार सुदर्शन चक्र का भी सारा घमंड समाप्त हो गया था। झाल